हाय एवरीवन, welcome, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि छत्तीसगढ़ बीएससी नर्सिंग के सिलेबस के बारे में क्या क्या टॉपिक होती है। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने पीडीएफ में देखा था, बट यहाँ पर सारी टॉपिक को क्लासीफाइड किया गया है, सभी टॉपिक को बताया गया है कि आप जो है एक एक प्रत्येक टॉपिक को बताया है, जैसे फिजिक्स का है, केमिस्ट्री का है, बोटनी का है और यहाँ पर जूलॉजी, ये सभी टॉपिक को यहाँ पर क्लासीफाइड करके टॉपिक वाइज दिया गया है सभी सब्जेक्ट का। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा है कि syllabus Chhattisgarh BSc nursing of 2022। आपका सिलेबस क्या क्या चीज़ें हैं उन सभी चीज़ों पर आपको ध्यान देना होगा ताकि आपको नेक्स्ट एग्जाम में, आने वाले एग्जाम में आप अच्छे से तैयारी कर सकें। इस टॉपिक को बात करेंगे नेक्स्ट हम लोग। सबसे पहले यहाँ पर फिजिक्स के सारे टॉपिक को हम यहाँ पर क्लासीफाइड करेंगे, देखेंगे सारी टॉपिक को, एंड उसके बाद हम केमिस्ट्री को, बोटनी को, जूलॉजी को, सभी को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर यूनिट एंड डायमेंशन दिया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं। एंड यहाँ पर जो है आपके सामने यहाँ पर दिया है यूनिफॉर्म वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन जो दिया है, फोर्स एंड इनर्शिया दिया है, वर्क एनर्जी एंड पावर दिया है, एंड मूवमेंट ऑफ इनर्शिया दिया है, universal law of gravitation, Hooke's law, and next दिया है थ्योरी ऑफ गॉस का, जो गॉस का थ्योरी है उसको दिया है, पीरियोडिक मेंशन स्टेफन लॉ दिया है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन दिया है। तो इन सभी टॉपिक को बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, एक प्रत्येक टॉपिक को डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग कॉन्सेप्ट वाइज। तो यहाँ केमिस्ट्री में दिया है आपका स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बारे में दिया है, केमिकल बॉन्ड के बारे में दिया है, न्यूक्लियर केमिस्ट्री सॉल्यूशन दिया है, यहाँ पर लिखा है थर्मोडायनेमिक्स एंड थर्मोकेमिस्ट्री दिया है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री दिया है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री दिया है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री दिया है, बायोमोलिक्यूल्स दिया है। तो केमिस्ट्री में इतने ही टॉपिक है। एंड बोटनी में क्या दिया है, structural organisation of a cell दिया है, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक जो है सेल के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, बताना है इसको। यहाँ पर दिया है माइक्रोपोर्गेनिस एंड यहाँ पर दिया है मेगास्पोर्निस, दोनों को डिटेल करना है। यहाँ पर जेनेटिक्स में दिया है, टिश्यू के बारे में बताना है, इकोसिस्टम इंडक्शन दिया है यहाँ पर, plant role in human welfare के बारे में बताना है यहाँ पर, prevention of foods its importance इसके बारे में बताना है यहाँ पर। नेक्स्ट दिया है ब्रीडिंग ऑफ प्लांट के बारे में and agriculture and industry of cheese making के बारे में यहाँ पर डिटेल करना है। वहीं पर जूलॉजी में दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं जूलॉजी में डेवलपमेंट ऑफ बायोलॉजी के बारे में बताना है, डेवलपमेंट ऑफ जेनेटिक्स के बारे में, structure and function of animal life, economic zoology के बारे में, history of economic zoology, mammalian anatomy के बारे में बताना है यहाँ पर, मैमेलियन रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में यहाँ पर डिटेल करना होगा, थ्योरी ऑफ ऑर्गन लाइफ के बारे में, effect of disease and illness on life के बारे में बताना है। तो देखिए ये सारे सिलेबस जो है इंग्लिश में है, आपको इंग्लिश में ही स्टडी करना होगा, ठीक है। कई लोग सोच रहे हैं कि सर इसका हिंदी बताइए, तो बिल्कुल ही आज जैसे हम कॉन्सेप्ट क्लास करेंगे उस समय आपको हिंदी डिटेल करूंगा ताकि आपको जो है समझ में आ जाए कुछ कुछ चीज़ें।
एंड जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं उसको आप इंग्लिश में फोकस कीजिए, इंग्लिश में देखने का प्रयास कीजिए, उसको लिखने का प्रयास कीजिए, उसको पढ़ने का प्रयास कीजिए। इंग्लिश जैसे हम क्लास करेंगे उसमें हम हिंदी भी पढ़ेंगे और इंग्लिश भी साथ में, बट आपको जो है प्रयास करना है कि आपको इंग्लिश में ही हर चीज़ों को समझना है, चाहे वो माइक्रोनिस हो, सभी चीज़ों के बारे में, टिश्यू के बारे में, जो ऊतक बोलते हैं उस सभी को, सॉल्यूशन के बारे में, जैसे भी सारे टॉपिक को आप इंग्लिश में समझते जाइए। तो ये सिलेबस जो है आपको समझ में आ गया होगा। एंड जो बीएससी नर्सिंग है उसमें नए नए इंस्टीट्यूट जुड़े हैं, जो आप देख सकते हैं इस प्रकार से। ये जो नए नए इंस्टीट्यूट है आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये बीएससी नर्सिंग एंड अन्य जो जीएनएम होता है सभी कोर्सेज के लिए नए नए इंस्टीट्यूट जुड़ रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कई लोग बीएससी कर रहे हैं, बायोलॉजी से कर रहे हैं, तो उन सब के लिए भी हेल्प होगा। वो भी आप क्या कर सकते हैं, वो भी बीएससी नर्सिंग तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल ही उनका सब्जेक्ट ही उस टाइप से है, तो बिल्कुल ही तैयारी कर सकते हैं जेन्युइनली। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you so much for watching. और भी किसी भी क्वेरी होगा तो कमेंट कर दीजिएगा।